वीडियो में आपको स्वागत है आज बात करें वाट्सप के एक ऐसा ट्रिक को लेकर जो हमारे आखों के सामने रहते हैं बट हम लोग उसके उसके नहीं करते हैं तो वही ट्रिक मैंच को एपलाई करके दिखाऊंगा जो उसमें क्या ऐसा बेनिफिट हैं जो हम लोग को यूज करना चाहिए तो चलो कैसा आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं इस वाट्सअब की सेटिंस के बारे में आपको बात करों एक उप्षिन है तो उसके लिए मैं वाट्सअब को ऑपन कर लेता हूं कर लिया एंड चलो किसी के भी चैटिंग में जाते तो देखो यहाँ पर बहुत सारे चैटिंग है तो मैं इस चैट के ऊपर किलिक करके रहूंगा तो उपर जितना भी आप्षिन है आपको सब कुछ मिनिंग्स पता है श्यार वगेरा डिप्लाई ओके डिलेट कॉपी तो इस सब्सक्रीट के उपर क्लिक कर तो इस तरह का स्थो वाला हो गया एक यह जैस को अखिर इस का श्यार देखो star मतलाब यह जो message है बहुत ज़दा important है आपको तो आप जितना भी important message है वो सब ऐसे करके star करके रख देंगे ठीके तो एक अलग से जगा पर load हो जाएगा so load कहाँ पर होगा वो ही मैं आज आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ चलो तो जैसे मैंने एक message को मैंने load कर दिया तो उसको निकालेंगे कहाँ से बाहर तो निकालना चाहिए न हो वो तो star mark हो गया तो आप देखो बहुत सरा लोगों के साथ हर दिन chatting करते रह दो तो कोई ऐसा important text है या कोई documents है जो आपको भेजा है और उससे आप इस प्रिसल करके राखना चाहते हो तो उसको आप start mark कर दो तो वहाँ पर आज आएगा तो कैसे start mark करते हैं मैं आपको दिखा दिया बट आप दिखाऊंगा उसको आपको निकालना कहाँ है कि आप सारे important जितना भी text वगयरा सब कुछ है वह आपको मिलेगा थाहाँ पर तो इसके लिए simply whatsapp को home page में आना है और फिर उपर जो three dots यहाँ पर आपको click करने तो इस तरह का इतना short option आपको देखने को मिल रहा है तो simply यह वाला option जो है यह वाला ठीक है इसमें आपको click करना है तो देखो जो मैंने start किया था वह आ गया तो आप जितना भी start करके रखोगे वह सब यहाँ पर आज आएगा बहुत आसान है गाईज यह बहार निकलना और सारे important text आप यहाँ पर रख सकते हो इसी तरह से तो यह whatsapp का official feature है जो बहुत कमाल है बहुत अच्छा है तो आज के लिए यह वीडियो इतना है उमेद का तो वीडियो आपको पसंद आए अगर पसंद आए तो लाइक करने शेयर करने चैनल सास्क्राइब करना चुकि इसी तरह का और वीडियो आते रहेंगे